मैंने चार बार क्वांट में फुल मार्क्स स्कोर किया है। जब जब मैं आपको ये बात बताता हूं, आपसे सामने से ये सवाल आता है कि सर किस तरीके से किया है, हमें भी समझाओ, हम भी करना चाहेंगे। तो उसके ऊपर मैं थोड़ी सी आप भी रोशनी डालना चाहूंगा कि किस तरीके से कोई बच्चा क्वांट में फुल मार्क्स स्कोर कर सकता है, उसके बारे में काफी डिटेल में मैं बात करूंगा। और उसके बाद एक बहुत जरूरी चीज जो आपको मिस नहीं करनी है, नहीं तो सिर्फ आप आधा ज्ञान लेके जाओगे और आधा ज्ञान तैयारी के लिए बहुत खतरनाक है। तो जो मेरी बाद में एक बहुत जरूरी ऑनेस्ट टॉक और सजेशन होने वाली है इस पूरे के पूरे मुद्दे पे, वो जरूर सुन के जाइएगा, उसके बिना नहीं तो आधी जानकारी रहेगी जिससे दिक्कत ज्यादा बढ़ सकती है। ठीक है, तो सबसे पहली चीज क्वांट में फुल मार्क्स स्कोर कैसे किया जा सकता है वो समझने के लिए पहले आपको पता होना चाहिए कि क्वांट में क्या आता है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूं प्री पेपर की। प्री पेपर में फुल मार्क्स लेना एक हो सकता है, पॉसिबल है, एक पॉसिबिलिटी है, बट मेंस में पॉसिबल नहीं है। मेंस में आप 50%, 60%, 70% तक जा सकते हैं, जो कि एक बहुत बेहतरीन कोशिश मानी जाएगी, बहुत बेहतरीन अटेम्प्ट माने जाएंगे। यहाँ पे जो बात हो रही है वो स्पेसिफिकली प्री की बात हो रही है, बट इसका पूरा पूरा इंपैक्ट मेंस की तैयारी पे भी पड़ने वाला है। अब यहाँ पे अगर आप बात करें आपके प्री के पेपर में आता क्या है, आप देखेंगे लगभग 10 नंबरों के आसपास, 15 भी हो सकता है, 5 भी हो सकता है, 10 कम से कम 10 मार्क्स के आसपास आपके पेपर में वन लाइनर आते हैं। उसके बाद डेटा इंटरप्रिटेशन आता है और उसके बाद अर्थमेटिक आता है। फुल मार्क्स का मतलब यह है कि आप कोई सिंगल क्वेश्चन भी नहीं छोड़ने वाले हैं। सिंगल क्वेश्चन भी ना छोड़ के पूरा पेपर आप अटेम्प्ट करेंगे और इतनी जबरदस्त तैयारी हो कि 20 से 22 मिनट के अंदर अंदर आपके, अगर तेईस, बाईस, तेईस मिनट बात करूं तो मैं आरआरबी की बात कर रहा हूं, 20 मिनट बात कर रहा हूं तो बाकी सभी पेपर्स की बात कर रहा हूं। तो यह रेफरेंस के लिए 20 मिनट 35 क्वेश्चन लेके चलते हैं, 23 मिनट 40 क्वेश्चन अपने आप उस बात को लेकर समझ जाएंगे, 3 मिनट के लिए 5 क्वेश्चन बढ़ गए। ठीक है, तो हमारे पास 20 मिनट है, 35 क्वेश्चन है, जिसमें से लगभग 10 सवाल वन लाइनर्स के हैं, लगभग बाकी 15 और 10 का डिस्ट्रीब्यूशन आगे और हो जाता है आपका डीआई और अर्थमेटिक का। अब फुल मार्क्स का मतलब है आपको पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है। सबसे पहले जिससे शुरुआत होती है वन लाइनर्स की। वन लाइनर्स में आपको सबसे पहले अप्रोच बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, उसके बाद इतनी जबरदस्त प्रैक्टिस होनी चाहिए कि सवाल को देखते ही आपकी रॉकेट वाली कैलकुलेशन स्पीड हो जाए। आपने कभी मेरे को बीस्ट मोड में देखा सॉल्व करते हुए? अगर आपने मेरी क्लासेस अटेंड की हैं तो करते हुए देखा होगा। उस लेवल की कैलकुलेशन स्किल होनी चाहिए, क्वेश्चन देखते ही आंसर मुंह में तैयार हो कि ये आंसर है। सिंप्लीफिकेशन, क्वाड्रेटिक और नंबर सीरीज में आपको इतने सारे सवाल सॉल्व कर लेने हैं कि आपकी स्पीड इतनी ज्यादा तेज हो जाए कि आप सवाल को सॉल्व करते समय मिनिमल पेन चलाएं। बट ये शुरुआत में नहीं होगा, कम से कम 400, 500, 600 क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद होगा, जो कि ऐसा कोई बहुत ज्यादा लंबा टास्क नहीं है। इट इज अबाउट लाइक 20 से 25 दिन या एक महीने का टास्क है, आपके सारे टॉपिक्स के क्वेश्चंस हो जाएंगे। सुनिएगा, अभी भी मैं कह रहा हूं ऑनेस्ट जो मेरा सजेशन है वो सुन के जाइएगा, ठीक है। सबसे पहली चीज आप सभी से मैं एक्सपेक्ट करूंगा, देखो क्या होता है, आपको सिस्टम समझना है कि फुल मार्क्स स्कोर किए कैसे जा सकते हैं। उसके लिए आपके लिए कुछ मैंने 5 स्टेप्स आपके सबके सामने रखे हैं जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ठीक है, और जो मेरी तैयारी में भी मुझे कंट्रीब्यूट हुए थे बहुत स्ट्रॉन्ग बेसिस पे। सबसे पहली बात, आपका सिलेबस इतना बेहतरीन ढंग से पूरा का पूरा कंप्लीट होना चाहिए कि कोई सिंगल चैप्टर का कोई सिंगल टाइप भी बचा नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप अगर फुल मार्क्स को गोल लेके चल रहे हैं तो आप ये चीज अफोर्ड नहीं कर सकते कि कोई भी एक टैप टॉपिक का कोई भी एक टाइप आपका कमजोर हो जो आप छोड़ के जाएं पेपर में। तो हर एक चैप्टर का, हर एक क्वेश्चन का, हर एक टाइप, सब कुछ बड़ा डिटेल में कवर होना चाहिए। अंडरस्टैंडिंग, बहुत ही फ्रीक्वेंट रिवीजन होनी चाहिए ताकि कुछ भी भूलो मत आप। उसके बाद हर एक टाइप के कम से कम 10 से 20 क्वेश्चन की रिपीटेटिव प्रैक्टिस होनी चाहिए ताकि वो टाइप का प्रोसेस आपके दिमाग में इतना अच्छे से रम जाए कि क्वेश्चन देखते ही उसका सॉल्यूशन दिमाग में आ जाए कि इसमें ये ये स्टेप करके खत्म करना है, जिसमें से जब आपके दिमाग में आ जाएगा तो आधा सॉल्यूशन तो दिमाग में ही हो जाएगा, बची हुई कैलकुलेशन का पार्ट आप पेपर पे करोगे। इसके लिए आपको लगभग इतने सवाल एक टाइप के करने पड़ेंगे, हर एक चैप्टर के हर एक टाइप में लगभग 10 से 20 क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे। उसके बाद बहुत ही फ्रीक्वेंट रिवीजन और रीसॉल्विंग चाहिए होगी। हर हफ्ते, हर दो हफ्ते बाद पुराने चैप्टर्स बैठ के सारे के सारे रिवाइज करने पड़ेंगे, सारे के सारे रिकॉल करने पड़ेंगे। जो क्वेश्चन सॉल्व किए उनको रीसॉल्व करना होगा ताकि वो चीज दिमाग में रमती जाए, बैठती जाए, बार बार आप उसको करते जाओ तो ये आपका एक अभिन्न अंग बन जाए। उसके बाद जब आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग हो गया, जब आपके साथ क्वेश्चन के साथ आपकी फैमिलियरिटी बड़ी स्ट्रांग हो गई, उसके बाद एक नया एंगल सामने आता है, जो सामने आता है कि समय के साथ सॉल्व करना। जब हम टाइमर के साथ प्रैक्टिस करते हैं ना, शुरू शुरू में 35 में से 20 सवाल बनेंगे, 35 में से 20 बनेंगे। फिर जब आप उस टाइमर के गेम को समझने लगोगे, उस स्ट्रेस को समझने लगोगे, उस स्ट्रेस को फील करना सीखने लगोगे और स्ट्रेस को जीतना शुरू करोगे, तब आपके नंबर बढ़ने लगेंगे। 35, 35 में से 25, 35 में से 26, 28, 30, 31, 32 तक अभी आप जाने लग जाओगे। और इन सब चीजों के साथ जब भी आप ये सारी चीजें बहुत ही एग्रेसिव मोड में करते रहोगे, रिपीटेटिव कुछ टाइम में कुछ टाइम में लगातार, तो आप वो एश्योरेंस, वो कॉन्फिडेंस फील करोगे। फिर आएगा आपका अटैकिंग एटीट्यूड, क्योंकि आप अपने आप को एक बहुत अच्छे लेवल पे मानोगे और प्री में खुद को बहुत अच्छे लेवल पे इस एग्रेसिव मोड में, इस अटैकिंग मोड में आने के लिए छठा स्टेप आपके काम आएगा। जो सिक्स्थ स्टेप है वो है आपके साथ साथ मेंस की तैयारी बहुत जबरदस्त होनी चाहिए। जब आप मेंस की डीआई बहुत ज्यादा बनाने लगते हो ना, प्री की डीआई आपको बच्चे जैसी लगने लगती है, और जब वो आपको बच्चे जैसी लगने लगती है ना, आप उसको प्यार से सहला के सॉल्व नहीं करते, आप उसके ऊपर अटैक करते हो। समझ रहे हो? सोच के देखो, जब आप बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हो, आसान सवालों पे अटैक करोगे ना। अक्सर जब मैं प्री पढ़ा रहा होता हूं तो मैं कठिन सवाल आपको पढ़ाता हूं, मुश्किल सवाल आपको पढ़ाता हूं, क्योंकि जब आप उसको जीत लेते हो ना, तब आप आसान सवाल पे अटैक करते हो, ना कि उसको धीरे से प्यार से शुरू करते हो। तो वो अटैकिंग एटीट्यूड बिल्डअप करना है कि सवाल को कुछ ना समझना अपने सामने, उस सवाल को हम अपने सामने कुछ भी नहीं समझते, हम अपने आप को इस लेवल पे पहुंचा चुके हैं कि हम उस सवाल को कुछ भी नहीं समझते। कॉन्फिडेंस, एश्योरेंस वो आएगा ऑटोमेटिकली जब आप ये सारे प्रोसेस फॉलो करोगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि स्टेप सेवन, स्टेप सिक्स जो मैंने लिखा नहीं था, मैं यहां पे लिख देता हूं, एग्रेसिवली मेंस पैरेलल आपको चलाना पड़ेगा। बट मेरा सवाल पैदा होता है कि सर क्यों?
मैंने चार बार फुल मार्क्स स्कोर किए थे, वो था 2018 का दौर। उस समय लेवल काफी कम था एग्जामिनेशन का। आज की अगर मैं बात करूं, आज है 2024। 2024 के अंदर अगर मैं फुल मार्क्स स्कोर करूंगा तो उसके लिए मुझे मेरे बाकी सब्जेक्ट्स को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी चीज है। अगर मैं एक सब्जेक्ट के ऊपर इतना ज्यादा टाइम दूंगा तो मैं अपना इंग्लिश, रीजनिंग, जीए कॉम्प्रोमाइज कर लूंगा। क्या उससे सिलेक्शन होगा? नहीं। तो हमने इसको ईगो पे नहीं लेना कि मुझे क्वांट में फुल मार्क्स स्कोर करने हैं। अब अगर हम ऐसा करेंगे ना तो क्वांट में बेशक बेहतरीन मार्क्स स्कोर कर लेंगे हम, पर बाकी तीन सब्जेक्ट हमारे कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे। अब ये चीज आप एक मैथ्स के टीचर से एक्सपेक्ट नहीं करोगे कि वो खुद ही कह रहा है कि फुल मार्क्स स्कोर करने के पीछे मत भागो, क्योंकि मेरा पर्पज आपको सिलेक्शन दिलाना है। मुझे पता है कि जीए से काफी नंबर निकाले जा सकते हैं, इंग्लिश से काफी नंबर निकाले जा सकते हैं और रीजनिंग से काफी नंबर निकाले जा सकते हैं। रीजनिंग में फुल मार्क्स लेना या इंग्लिश में फुल मार्क्स लेना, उसमें जो एफर्ट लगेगा और क्वांट में जो फुल मार्क्स लेना एफर्ट लगेगा वो बहुत ज्यादा डिफरेंट है। क्वांट में आपका एफर्ट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा इंस्टीड ऑफ इंग्लिश और रीजनिंग। तो मैं आपको क्या सजेस्ट करता हूं, मेरा सजेशन ये है कि जितनी मैंने बातें बताई है ना, इसमें से ये ऑब्वियसली फॉलो करनी है आपने, ये ऑब्वियसली फॉलो करनी है आपने। इसमें आप लगभग दस क्वेश्चन करिए, ठीक है। ये तो करना ही करना है, मेंस भी करना ही करना है, ये सब सब करना है। थोड़ा सा बस इसको कंट्रोल्ड वे में करना है कि आपके बाकी के सब्जेक्ट हार्म ना हो। हमको प्रॉब्लम नहीं है अगर हम 35 में से 28 भी ले रहे हैं तो। सबसे पहले ये समझिए, 35 में से 35 का टारगेट मत लेके चलिए, आप लेके चलिए कि 35 में से मुझे 30 लेने हैं, 31 लेने हैं। अगर हम 28, 27, 26 तक भी पहुंच जाते हैं तो हमने एक अच्छी चीज अचीव कर ली। I am talking about PO pre paper, RR किसी क्लर्क पेपर की बात नहीं कर रहा, क्लर्क में तो बहुत आसान होता है आज भी फुल मार्क्स लेना, ठीक है। मैं पीओ की बात कर रहा हूं यहाँ पे। तो पीओ के प्री पेपर में हम टारगेट लेके चलेंगे कि हमें 35 में से 30 चाहिए या 40 में से 35 चाहिए। दो तीन नंबर उससे कम भी आ गए तो हमने काफी अच्छा अचीव कर लिया, बट उन दो तीन नंबरों को हमने जाने देकर अपना इंग्लिश, रीजनिंग, जीए भी साथ साथ इतना स्ट्रांग कर लिया कि हम ओवरऑल इतना अच्छे से नंबर निकालने लगे कि हमारे लिए एग्जामिनेशन क्लियर होना प्रैक्टिकल हो गया। तो ये छोटी सी चीज सिखाने आया था मैं। ऑब्वियसली जो ये पांच छह स्टेप्स बताए हैं मैंने आपसे, अगर आप पंद्रह बीस नंबर पे लाई कर रहे हो, इन पांच छह स्टेप्स को फॉलो कर लोगे तो आपके नंबर पच्चीस से ऊपर आने लग जाएंगे। और अगर आप ये रिपीटेटिव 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 बहुत ज्यादा पूरे दिन में आठ आठ घंटे, छह छह घंटे, नौ नौ घंटे अगर यही करते रहोगे तो आप पैंतीस बता पैंतीस भी ले पाओगे, बट उससे सब्जेक्ट कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे बाकी। तो मैं चाह रहा हूं कि करो बट लिमिट में करो ये सारी चीजें, ताकि आप थर्टी फाइव में से ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन तक तो पहुंच जाओ और बाकी सब्जेक्ट्स में भी आप बहुत बेहतरीन परफॉर्म करने लग जाओ, रीजनिंग में, इंग्लिश में, जीए में, ताकि आपका एक ओवरऑल डेवलपमेंट हो, ओवरऑल आपका मार्क्स बहुत बढ़िया आए, जिससे आपका सिलेक्शन आसान हो जाए। तो ईगो पे ना किसी सब्जेक्ट को लेना है, ईगो पे ना किसी चैप्टर को लेना है, ईगो पे ना किसी टाइप के क्वेश्चन को लेना है और ईगो पे ना हमने अपनी परफॉर्मेंस को लेना है। हमको समझना है कि तैयारी बैलेंस बनाने की है और बैलेंस बना के हम सिलेक्शन ले सकते हैं।
यही बात समझाने के लिए मैं यहाँ पे था, उम्मीद करता हूं समझ में आई होगी, ठीक है। और बहुत दिनों से जब से हमारा सफलता दिवस हुआ है, हमारा जो बच्चों का सेशन हुआ है, जगह जगह पे हमें मेल्स मैसेजेस बहुत सारे ऐसे आए हैं कि सर हम भी आपसे पढ़ना चाहते हैं, किस तरीके से पढ़े। और हमारे लिए बड़ी प्राउड मोमेंट है कि हमारे इतने सारे बच्चे सिलेक्ट हो गए, उनसे मिलकर हमने पार्टी की, एंजॉय किया, जिसकी रील्स एंड शॉर्ट्स आप जगह जगह देख पा रहे हैं। बस मैं चाहता हूं कि आप भी जल्दी से उस सफलता दिवस का हिस्सा बने, ठीक है। और आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज भी हम सबने लॉन्च की हुई है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ना कंप्लीट फीस अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, तो आप सभी के लिए एक छोटी सी हेल्प की हमने, हमने अपनी फीस को 25% से कम कर दिया, तो आपके लिए थोड़ा और अफोर्डेबल बनाने के लिए। और साथ ही कई बच्चे ऐसे थे जिनको 12 प्लस 2 महीने चाहिए थे, तो हम आपके लिए वो भी लेकर आ गए हैं। अगर कोई अब देखेगा Subscription लेते समय तो 12 महीने की नहीं, आपको 14 महीने की Subscription मिल रही है, एक साल की नहीं मिल रही, 14 मंथ्स की मिल रही है, 24 मंथ्स की नहीं मिल रही, 28 मंथ्स की Subscription मिल रही है आपको उसी प्राइस में, इवन 25% कम प्राइस में, ठीक है। आप कोड यूज कर लेना SD25, SD25 एक इमोशन है, सफलता दिवस SD अगले साल आपके साथ भी मनाया जाएगा। अपनी तैयारी को उस लेवल पर लेके, ये आप सभी के लिए ही है। अगर आप इससे कंप्लीट तैयारी कर लेंगे तो आपके लिए चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे सिलेक्शन लेने के। तो आइएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Subscription लीजिएगा, आज लास्ट दिन है, Subscription लेके अपनी तैयारी को अच्छे डायरेक्शन में लेके जाइएगा और अगले साल हमारे साथ इस सफलता दिवस का हिस्सा बनिएगा और अपने पेरेंट्स को वो प्राउड वाली फीलिंग दिलानी है। आपने देखा ना, आपने देखा अदिति की रील देखी आपने, उनके पेरेंट्स का इमोशन देखा आपने, वो प्यार देखा आपने। हम सब चाहते हैं हमारे पेरेंट्स हमारे लिए वैसे खड़े रहें। सफलता दिवस में एक पेरेंट्स आए थे, एक फादर आए थे एक बच्ची गुड़िया के साथ, तो वो अपनी बेटी की वीडियो बना रहे थे जब वो हमारे साथ थी, हमारे साथ खड़ी थी, और जब वो बात कर रही थी, जब वो अपने बारे में बता रही थी, जब वो स्पीच दे रही थी, उसके फादर उसकी वीडियो बना रहे थे। और दैट्स अ स्पेशल मोमेंट। हम सब चाहते हैं कि हमारे पेरेंट्स हमारे ऊपर इतना प्राउड फील करें कि उनको हमें अपने फोन में रिकॉर्ड करने की मन करे। बहुत बड़ी एक तरीके से हमें गिफ्ट मिल जाता है उस ऊपर वाले की तरफ से, ऐसा लगता है यार मेहनत सफल हो गई, ठीक है। तो आप सभी से मैं चाहूंगा कि इसी लेवल पे मेहनत करें और आ जाएं, जुड़े साथ में, सीखते हैं फिर बहुत कुछ। Good bye, take care and God.